नमस्कार दोस्तों, मैं कुसुम आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर।
आज हम बनाएंगे एकदम Crispy, बहुत ही टेस्टी सी इस साबूदाना की नमकीन को, जो टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है। देखिए कितनी Crispy बनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। sabudana Namkeen बनाने के लिए हमने यहाँ साबूदाना लिया है। यहाँ हमने बड़े साइज़ का साबूदाना लिया है। इसे नायलॉन साबूदाना भी कहते हैं। ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अब हमने यहाँ पे दो आलू लिया है। आलू के हमने छिलके उतार लिए हैं और इसे हमने पानी में रखा है ताकि ये काला न पड़े। और देखिए इस तरह का हमने ग्रेटर ले लिया है। आलू को हम अच्छी तरह से ग्रेट कर लेते हैं। आलू के हमें लच्छे निकाल लेने हैं। आप देख सकते हो हमने सारे आलू को अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया था। अब हम इसे चार पांच बार पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। अब हमने इसे चार पांच बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है और देखिए आलू के सारे स्टार्च निकल चुके हैं। अब हम इसका पानी निथार लेते हैं इस तरह से और इसे हम एक प्लेट में रख देंगे। और इसी तरह हम सारे आलू के पानी निथार लेते हैं। हमने सारे आलू के पानी निथार लिए हैं। अब हम देखिए इस तरह का कॉटन का कपड़ा ले लिए हैं और आलू के लच्छे को हम इस तरह कॉटन के कपड़े पे फैला देंगे ताकि इसका पानी सोख हो जाए। और दूसरी तरह से कपड़े रख के हम इसे अच्छी तरह से दबा देंगे। आप देख सकते हो हमने सारे पानी को अच्छी तरह से सोख कर लिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह फैले रहने देंगे। 10 मिनट बाद देखिए हमारे आलू के पानी सूख चुके हैं और ये कितने खिले खिले हैं। अब हम नमकीन बनाना स्टार्ट करते हैं। तेल भी हमने यहाँ गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल भी हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम साबूदाना को फ्राई कर लेते हैं। इसे हम इस तरह तेल में डाल देंगे। गैस का आंच यहाँ हम फास्ट रखेंगे। जैसे साबूदाना तल के ऊपर आ जाएंगे तब हम गैस का आंच स्लो कर देंगे और इसे हम पाँच मिनट तक स्लो आंच पे ही फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हो सारे साबूदाना हमारे फ्राई हो चुके हैं और इसे हम डिश में निकाल लेते हैं। और इसी तरह हम सारे साबूदाना को फ्राई कर लेंगे।
friends, अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। दूसरे साबूदाना भी हमारे तल के तैयार हो चुके हैं, इसे भी हम डिश में निकाल लेंगे। सारे साबूदाना को देखिए हमने तल के तैयार कर लिया है। अब हम इसी तेल में जो आलू का हमने लच्छा बनाया था वो फ्राई कर लेंगे। आप इस साबूदाना की नमकीन को फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है और बिल्कुल मार्केट जैसी बनती है। आप देख सकते हो तेल के बबल्स कम हो चुके हैं, यानी हमारे आलू के लच्छे भी फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे भी डिश में निकाल लेते हैं। इसी तरह हम सारे आलू के लच्छे को फ्राई कर लेंगे। दूसरे आलू के लच्छे भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे भी हम डिश में निकाल लेते हैं। सारे आलू के लच्छे को हमने फ्राई करके निकाल लिया है। अब हम इसी तेल में मूंगफली को फ्राई कर लेंगे और गैस का आंच हम यहाँ पे स्लो कर देंगे। मूंगफली को कभी भी फ्रेंड्स स्लो आंच पे ही फ्राई करें। अगर हम इसे फास्ट आंच पे फ्राई करते हैं तो मूंगफली हमारी ऊपर से पक जाती है और अंदर कच्ची ही रह जाती है। आप देख सकते हो मूंगफली भी हमारी तल के तैयार हो चुकी है। अब हम इसे भी डिश में निकाल लेते हैं। मूंगफली को भी हमने फ्राई कर लिया है। अब हम बादाम को फ्राई कर लेते हैं। बादाम को फ्रेंड्स स्लो आंच पे ही फ्राई करें, नहीं तो बादाम हमारे जल जाएंगे। और इसे चलाते रहना। आप देख सकते हो बादाम भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। इसे हम डिश में निकाल लेते हैं। अब हम काजू को फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हो काजू भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे भी डिश में निकाल लेते हैं। अब हम कड़ी पत्ता को फ्राई कर लेंगे। कड़ी पत्ता टोटली ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो स्किप कर लेना। लेकिन मैं साबूदाना के नमकीन में कड़ी पत्ता ज़रूर डालती हूँ, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। आप देख सकते हो कड़ी पत्ता भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे भी हम डिश में निकाल लेंगे। अब हमने यहाँ पे एक थाली ले लिया है। थाली में हम फ्राई किए हुए साबूदाना डाल देंगे, फ्राई किए हुए आलू लच्छा, मूंगफली, बादाम, काजू करी पत्ता और हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। जैसे कि मैं व्रत के लिए बना रही हूँ इसलिए मैं सेंधा नमक यूज कर रही हूँ। अगर नॉर्मल खाना हो तो आप सादा नमक भी यूज कर सकती हो। अब यहाँ पे एक चम्मच हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। और देखिए यहाँ पे हमने शुगर पाउडर लिया है। शक्कर को हमने मिक्सर पे अच्छे से पीस लिया था। आप शुगर पाउडर को फ्रेंड्स ज़रूर डालना, इससे sabudana Namkeen में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो sabudana Namkeen हमारे कितना टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, सच कह रही हूँ, ये मार्केट से भी अच्छी बन के तैयार होती है। sabudana Namkeen हमारी बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करके बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। Thank you.